नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री bageshwar धाम सरकार, जय हो श्री बालाजी महाराज की, जय हो श्री सन्यासी बाबा की। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ। साथ ही navratri लगे हुए तो जय माता दी दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके घर पर भी तुलसी का पौधा सूख जाता है किसी कारणवश, या सर्दियों में तुलसी का पौधा जब सूख जाता है तो उसको बहुत से लोग फेंक देते हैं, लेकिन आपको फेंकना नहीं है। तो आज हम आपको एक उपाय बताने वाले हैं जिससे आपका तुलसी का पौधा भी बच जाएगा और साथ ही आपके इष्ट देव भी आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में अंत तक। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि और भी बेहतरीन वीडियो आप तक हम पहुंचाते रहे। तो चलिए बात करते हैं तुलसी के पौधे की। अगर किसी कारणवश आपका तुलसी का पौधा सूख जाता है तो उसका क्या करना है, उसका हम जो उपाय बता रहे हैं वो आपको पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करना है, तो भगवान विष्णु की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी और साथ साथ ही आपको माँ लक्ष्मी की कृपा भी मिलती रहेगी। साथ ही आपके घर से रुष्ट होकर कभी नहीं जाएगी। और आपको तो पता ही होगा कि तुलसी का हिंदू धर्म में कितना बड़ा महत्व होता है। तुलसी जी हिंदुओं के हर घर में पाई जाती है तथा सभी हिंदू सुबह सुबह जल भी चढ़ाते हैं। साथ ही बहुत से लोग तो दीपक भी जलाते हैं। तो ये काम तो सभी करते हैं, लेकिन जब तुलसी हरी भरी होती है तब यह सब काम और पूजा किया जाता है। सर्दियों के मौसम में तुलसी का पौधा सूख जाता है। वहीं आपको बता दें कि जब तुलसी सूख जाती है तो बहुत से लोगों की अलग अलग ही धारणा रहती है। कोई कहता है इसको बाहर फेंक दो, कोई कहता है जल में प्रवाह कर दो। तो दोस्तों आज हम जो उपाय बताने वाले हैं वह बहुत ही अच्छा उपाय है, अचूक उपाय है। साथ ही अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो आपके ऊपर हमेशा आपके इष्ट देव की कृपा भी बनी रहेगी। वैसे तो आपको बता दें कि अगर तुलसी आपके घर में सूख जाती है तो वैसे ही वह अशुभ मानी जाती है, क्योंकि धार्मिक ग्रंथों में भी तुलसी का सूखना अशुभ बताया गया है। तो आज की वीडियो में हम आपको उपाय बताने वाले, आप उनको ध्यान से सुनिएगा, आपने ऐसे उपाय कभी नहीं सुनेंगे। तो चलिए बात करते हैं उपाय की। अगर आपके घर में तुलसी जी सूख गई है तो उसे धीरे से आप निकाल लेना है। कभी भी तुलसी जी को आधी सूखी और आधी हरी कभी नहीं निकालना होता है। तुलसी जी का हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व होता है। दोस्तों भगवान को तुलसी जी के बिना भोग भी नहीं लगाया जाता है। शिव महापुराण के अनुसार कार्तिक माह में यदि आप तुलसी जी का छोटा सा तना ले लेते हो, छोटा सा टुकड़ा ले लेते हो सूखा हुआ, यदि आप उसे घिसकर भगवान विष्णु जी का तिलक लगाते हैं तो कार्तिक मास में आपको सुख और समृद्धि मिलेगी। साथ ही आप तुलसी का पाउडर बनाकर विष्णु भगवान को तिलक आदि भी लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं दूसरे उपाय की। आपको इस उपाय में क्या करना है, आपको तुलसी को निकाल कर उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं। साथ ही इसको छाँव में सुखा देना है। तुलसी को पूरा सुखाना बहुत ज़रूरी है। हरी तुलसी को कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि इससे दोष लगता है और आप नुकसान में आ सकते हैं। तो तुलसी जी को सूखने के बाद आपको एक मिक्सी में पीस कर उसका पाउडर बना लेना है। उसके बाद मार्केट से बहुत ही सस्ता मिल जाता है गोपी चंदन। आपको गोपी चंदन घर ले आना है और गोपी चंदन में मिलाकर आप इष्ट देव को, अपने इष्ट देव को, अपने विष्णु भगवान को, साथ ही अपने लड्डू गोपाल को भी आप उससे श्रृंगार कर सकते हैं। साथ ही तिलक भी आप उससे लगा सकते हैं। यह बहुत ही शुभ होता है। साथ ही इसका तिलक आप रोज़ लगा सकते हैं। यदि आपके घर में किसी को नज़र लगी है, बच्चे या बूढ़े को, या फिर किसी का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता, ख़राब रहता है, तो उसे यह तिलक लगाना जो बहुत ही ज़रूरी होता है। आप पूरे परिवार को इतने इस तरह तिलक लगा सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जब आप मासिक धर्म में हो तो अपने हाथ से ना छुए, ना ही तिलक लगाए और ना ही इसको पूजा में शामिल करें। इसे हर रोज़ाना भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को ज़रूर समर्पित करें। इससे आपके जीवन में जितने भी दुख है सभी समाप्त हो जाएंगे और आपका जीवन खुशमय हो जाएगा। साथ ही आपके भगवान, आपके इष्ट देव विष्णु भगवान जी भी आपसे हमेशा खुश रहेंगे और माता लक्ष्मी भी कभी आपको छोड़कर नहीं जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे उपाय की। अगर आपके घर में तुलसी सूख जाती है तो उसके पत्ते भी आसपास ही झड़ जाते हैं। साथ ही बहुत से पत्ते भी ऐसे होते हैं जो सूख कर तुलसी पर ही रहते हैं। तो आपको तुलसी को और पत्तों को निकाल लेना है और छाँव में सुखाकर उसको दोबारा से आप पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाने के बाद उसको आपको सुबह शाम, अगर घर में किसी सदस्य को कोई भी बीमारी हो, जैसे खांसी जुकाम या बच्चे को कोई तकलीफ़ हो, तो आप शुद्ध शहद के साथ मिलाकर उसको दे सकते हैं। इससे उसके शरीर में जितनी बीमारियां होगी सारी कट जाएगी और आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहने लगेगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय तुलसी के, जो अगर आपके घर में तुलसी सूख जाती है तो उसका क्या करना है। और साथ ही दोस्तों, अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपका कुंडली दोष और ग्रह दोष भी समाप्त हो जाते हैं। इससे आपके घर में शांति बनी रहती है। साथ ही आपके ऊपर माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान की कृपा भी बनी रहती है। तो एक बार ज़ोर से जयकारा लगा दीजिए, जय माता दी दोस्तों। और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि और भी बहुत अच्छी वीडियो हम आप तक लाते रहे। साथ ही कमेंट में एक बार जय माता दी ज़रूर लिखे दोस्तों।